यह तीस फीट लंबा सांप इस लड़के के चेहरे के करीब आया और उसके माथे को चूमा, फिर धीरे धीरे पीछे हट गया। लड़का समझ नहीं पाया कि सांप ने ऐसा क्यों किया, लेकिन इसके पीछे एक विशेष कारण था जिसके बारे में उसको पता नहीं था। दरअसल पंद्रह साल पहले इस लड़के को जंगल में खेलते समय एक सांप का अंडा मिला। वह चुपके से उस अंडे को घर ले गया और उस अंडे का पालन करना शुरू किया। कुछ दिनों बाद एक सांप का बच्चा उस अंडे से बाहर निकला और लड़का यह देखकर बहुत खुश था। लेकिन एक दिन लड़के के पिता को सांप के बारे में पता चल गया। उसके पिता ने सांप को मारना चाहा, लेकिन लड़का अपने प्यारे सांप को बचाने के लिए घर से भाग गया और उसे जंगल में छोड़ दिया। लेकिन सांप को लड़के से बहुत लगाव हो गया था और सांप लड़के को छोड़कर नहीं जाना चाहता था। लेकिन फिर अचानक उसने पीछे से लोगों की आवाजें सुनी और वे सभी लोग लड़के की तलाश में आ रहे थे। उसी समय कई सांप पानी से बाहर आए और लड़के को घेर लिया, लेकिन छोटा सांप किसी को भी चोट नहीं पहुंचाना चाहता था, इसलिए वह धीरे धीरे पानी में चला गया और सभी अन्य सांप उसके पीछे पानी में चले गए। अब पंद्रह साल बीत चुके थे और लड़का बड़ा हो गया था और वह जाने अनजाने में उसी जंगल में वापस आ गया था।